हेलो दोस्तों, मैं हूँ हैरी किचन से। आज मैं आपके लिए मटर की बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी लेकर आई हूँ, मलाई मटर। तो चलो देखते हैं ये किस तरह से बनाया जाएगा और इसमें क्या क्या डलेगा। अभी मार्केट में मटर बहुत ही ज़्यादा फ्रेश और ताज़े आ रहे हैं और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। तो चलो फिर देखते हैं ये किस तरह से बनाई जाएगी। हमने एक कढ़ाई ली है, उसमें हमने एक चम्मच तेल का डाला है। जब हमारा तेल गर्म हो जाएगा, तब हम उसमें एक चम्मच जीरा डालेंगे। जब हमारा जीरा थोड़ा सा चटक जाएगा, तब हम उसमें वन फोर्थ चम्मच या एक पिंच हींग डालेंगे। अब हम इसमें एक तेज पत्ता डालेंगे। अब हमने दो से तीन प्याज, पाँच से छः कली लहसुन की, एक इंच अदरक का टुकड़ा और उसमें हमने दो मिर्ची डालकर मिक्सी ग्राइंडर में इसका पेस्ट बना लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच कसूरी मेथी का डालेंगे। इस टाइम पे कसूरी मेथी डालने से हमारी सब्ज़ी का फ्लेवर और भी ज़्यादा बढ़ जाएगा। अब हम इसमें एक हरी मिर्ची बारीक कट करके डालेंगे और इसको भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। इसमें हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सॉल्ट सॉल्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। वन फोर्थ चम्मच अब हम इसमें लाल मिर्ची डालेंगे। एक छोटा चम्मच हम इसमें काली मिर्ची पाउडर डालेंगे। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे ताकि मसाले अच्छी तरीके से कुक हो जाएँ। हमें इसमें लाल मिर्ची का यूज़ बहुत ही कम करना है। अब हम इसको तीन से चार मिनट के लिए अच्छी तरीके से भूनेंगे। अब हमने तीन टमाटर लिए हैं, उसको भी मिक्सी में पीस लिया है। वो भी अब हम इसमें डाल देंगे और इसको भी कंटिन्यू चलाते रहेंगे ताकि हमारे टमाटर भी अच्छी तरीके से पक जाएँ और हमारा मसाला अच्छी तरीके से भुन के तैयार होए। अब हम इसमें एक चम्मच गरम मसाला डालेंगे। ये ऑप्शनल है, अगर आप पसंद नहीं करते तो आप इसको स्किप भी कर सकते हैं। अब हम इसको पाँच मिनट ढक के पकाएँगे ताकि हमारे मसाले अच्छी तरीके से कुक हो जाएँ। ये देखिए, मसाला अब पहले से और भी ज़्यादा अच्छी तरीके से पक गया है और हमारे मसाले ने ऑयल भी छोड़ दिया है। इस टाइम पे अब हम गैस को बिल्कुल लो कर देंगे और इसमें एक कप हम क्रीम का डालेंगे। हमने फ्रेश क्रीम ली है। अगर आपके पास क्रीम नहीं है तो आप इसमें मलाई भी डाल सकते हैं। अब हम इसमें एक कप बॉईल मटर डालेंगे। मटर को हमने पहले बॉईल कर लिया था, वो भी हम मलाई के साथ ही डालेंगे या क्रीम के साथ ही डालेंगे और इसको कंटिन्यू चलाते रहेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच कसूरी मेथी का डालेंगे ताकि हमारे टेस्ट को ये और बढ़ा देगी। अब हम इसको ढक के पाँच मिनट के लिए और पकाएँगे। अब हम इसको ढक के पाँच मिनट के लिए और पकाएँगे ताकि हमारे मसालों का फ्लेवर सारा मटर के अंदर आ जाए।
ये देखिए, हमारी मलाई मेथी बनके तैयार है। ये बहुत ही जल्दी और इजी रेसिपी है। मार्केट में ये आपको, रेस्टोरेंट में ये आपको 300 से 400 रुपये प्लेट पड़ती है। घर पे ये बहुत ही सस्ती पड़ जाती है। अगर आपको मेरी ये मलाई मेथी की रेसिपी अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब, शेयर ज़रूर करें और मुझे कमेंट कर कर बताएँ कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर आऊँगी एक और नई वीडियो के साथ। गुड बाय दोस्तों।